नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और drishti IAS के इनडेप्थ श्रृंखला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। गणतंत्र दिवस के समारोह में फ्रांसीसी राष्ट्रपति Emmanuel Macron बतौर मुख्य अतिथि सम्मिलित हो रहे हैं। ऐसे में भारत और फ्रांस के बीच जो संबंध है वो दो दशकों से ज्यादा का है और बेहतर संबंध है। फ्रांस हमेशा से भारत का एक मजबूत साथी बनकर रहा है और आगे भी इसकी संभावना है। ऐसे में बतौर मुख्य अतिथि सम्मिलित होने के बाद भारत फ्रांस संबंधों में कितनी और मजबूती देखी जा सकेगी, इस संदर्भ को लेकर और साथ ही फ्रांस के साथ भारत के रिश्तों की क्या पृष्ठभूमि रही है, इस पूरे मुद्दे को आज इस वीडियो के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे। आपको बता दें कि इससे पहले पिछले वर्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी फ्रांस की यात्रा किए थे, बतौर मुख्य अतिथि वहां सम्मिलित हुए थे और फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से भी उनको सम्मानित किया गया था। इसके अलावा इससे पहले भी फ्रांस के बतौर प्रधानमंत्री के तौर जैक शिराक 1976 में यहां आए थे और वही राष्ट्रपति बनने के बाद उन्नीस सौ अंठानवे में भी यहां पर आए थे। तो भारत फ्रांस के बीच संबंध बेहतर रहे हैं। ऐसे में बतौर मुख्य अतिथि सम्मिलित होने के बाद इसमें क्या और मजबूती देखने को मिलेगी, इस पूरे प्रक्रम को समग्र रूप से ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के साथ आज इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए, फ्रांसीसी राष्ट्रपति होंगे गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि, इस शीर्षक के अंतर्गत हम देखें किन बिंदुओं को कवर करेंगे। खबर को देखेंगे, चर्चा में क्यों है, भारत फ्रांस संबंध की पृष्ठभूमि को समझते हुए सहयोग के प्रमुख क्षेत्र क्या हैं, दोनों के बीच सहयोग किन किन मुद्दों पर है उसको देखेंगे, कुछ चुनौतियां भी हैं उस पर नजर डालने के बाद क्या आगे की राह हो सकती है इसको समझते हुए अभ्यास प्रश्न की ओर चलेंगे। सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक दो दोनों ही दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण है। बात अगर फ्रांस की करें तो एक नजर डालते हैं फ्रांस की स्थिति पर। आपको पता होगा कि पश्चिमी यूरोप के पश्चिमी भाग में इसकी स्थिति है और इसके उत्तर अगर पूर्व में देखेंगे तो यहाँ पर बेल्जियम है, इसके बगल में जर्मनी जो कि एक काफी मजबूत देश रहा करता था, आज के भी डेट में मजबूत है। तो फ्रांस और जर्मनी की सीमा लगती है। फ्रांस और जर्मनी को मैजिनॉट रेखा अलग करती है। इसके बाद यहाँ पर स्विट्जरलैंड है, स्विट्जरलैंड और फ्रांस के बीच में एक पर्वत है, जूरा पर्वत, जो इसकी सीमा बनाता है। फिर फ्रांस और इटली, फ्रांस और इटली भी एक दूसरे से लगे हुए हैं और इटली को फ्रेंच आल्प्स पर्वत अलग करता है फ्रांस से। इसके नीचे दक्षिणी भाग में आप देख सकते हैं स्पेन है और स्पेन और फ्रांस के बीच में भी एक पर्वत है, पिनेरीज पर्वत, इसको भी ध्यान रखेंगे। आप दक्षिण पश्चिम में देखेंगे तो बे ऑफ बिस्के और इसके उत्तर पश्चिम में इंग्लिश चैनल है। साथ ही दक्षिण पूर्व पूर्वी हिस्से कह सकते हैं, दक्षिण पूर्व या दक्षिण ही कह सकते हैं, मेडिटेरियन सी है। तो ये फ्रांस की अवस्थिति है। ऐसे में गणतंत्र दिवस में इसी देश फ्रांस के राष्ट्रपति बतौर मुख्य अतिथि हमारे यहाँ सम्मिलित हो रहे हैं।
तो खबर फर्स्ट पोस्ट की है कि Emmanuel Macron is visiting India for Republic Day, here's what to expect. तो उनसे हम क्या उम्मीद कर रहे हैं, इस बात को हम समझने की कोशिश करेंगे। चर्चा में क्यों है, तो बतौर मुख्य अतिथि पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस में सम्मिलित होने के कारण चर्चा में है। इससे पहले जो बैस्टिल डे मनाया जाता है, बैस्टिल का एक किला था जहां पर जो कि वहां की राजशाही का प्रतीक था, उसी के किले के हम कह लें कि जो जुलाई में वहां का एक राष्ट्रीय पर्व के तौर पर मनाया जाता है, उस बैस्टिल के किले का पतन हुआ और वहां से राजशाही की समाप्ति हुई। तो उस अवसर पर वहां पर जो राष्ट्रीय पर्व मनाया जाता है उसमें बतौर मुख्य अतिथि भारत से भारतीय प्रधानमंत्री वहां सम्मिलित हुए थे और वहां उनको लीजन ऑफ ऑनर, वहां का सर्वोच्च सम्मान भी प्रदान किया गया था। अब वो आ रहे हैं भारत में और दो दिन की यहाँ की यात्रा है उनकी। फ्रेंच राष्ट्रपति आमेर के किले जाएंगे और वहां पर एक सांस्कृतिक कार्यक्रम होगा। उसके बाद वो दिल्ली आएंगे, कर्तव्य पथ पर जो परेड होती है उस परेड में बतौर मुख्य अतिथि सम्मिलित होंगे। फ्रांस से पंचानवे सदस्यीय मार्चिंग दस्ता भी आएगा, तैंतीस सदस्यीय बैंड दस्ता भी आएगा और फ्रांस के द्वारा ही हमें जो राफेल लड़ाकू विमान प्राप्त हुए हैं उसका भी प्रदर्शन इस दौरान किया जाएगा। फ्रांसीसी जो विदेशी सेना का है उसके द्वारा भी फ्रांसीसी मार्चिंग दल के रूप में प्रदर्शन किया जाएगा और खास बात यह है कि इस दल में छह भारतीय सैनिक भी सम्मिलित हैं, छह भारतीय हैं जो उस सेना में सम्मिलित हैं। फ्रेंच विदेशी सेना की इस, इस समूह में ये दिखाई देंगे यहां पर मार्च करते हुए। ऐसे में ये दोनों देशों के मजबूत संबंध को यह दर्शाता है कि इनकी जो साझा संस्कृति भी है उसकी तरफ भी एक प्रदर्शन है ये भारतीय सैनिकों का इसमें सम्मिलित होकर मार्च में हिस्सा लेना। अब भारत फ्रांस संबंध की पृष्ठभूमि पर अगर एक नजर डालें तो भारत की आजादी के बाद ही उन्नीस सौ उनचास में आप देखेंगे, 1949 में आजादी के बाद ही सबसे बड़ी सैन्य डील जो है वो फ्रांस के साथ होती है। तो रिश्ते की नींव तो एक तरह से हम कहें तो यहीं पड़ गई। हालांकि औपचारिक रूप से हम कहें तो उन्नीस सौ अंठानवे में, 1998 में आप देखेंगे रणनीतिक साझेदारी पर दोनों देश हस्ताक्षर करते हैं और यहां से इन दोनों के देश के बीच में जो संबंध है, रणनीतिक साझेदारी है, उस दिशा में कदम आगे बढ़ता है। अब देखें उन्नीस सौ अंठानवे में ही यह घटना होती है, भारत ने अपना परमाणु परीक्षण किया। इस परमाणु परीक्षण के बाद पश्चिम, विशेष रूप से जो यूरोपीय देश थे, पश्चिमी यूरोपीय देश थे, पश्चिम के देश, वो काफी खासे नाराज दिखे भारत से। ऐसे में भारत को जहां हर तरफ से विरोध का सामना करना पड़ रहा था, तमाम तरह के प्रतिबंध लगाए जा रहे थे, इस बीच भी फ्रांस हमेशा भारत के साथ खड़ा रहा। वहीं दूसरी तरफ आप देखेंगे पाकिस्तान को फ्रांस ने रक्षा भागीदारी पाकिस्तान को अर्थात शस्त्र जो है आपूर्ति करना उसने भले ही बंद किया, लेकिन भारत के साथ उसने कभी भी अपने जो शस्त्र की आपूर्ति है, रक्षा भागीदारी है, उस दिशा में कभी अपने कदम पीछे नहीं खींचे, वो हमेशा चलते रहे। 2017 से 21 के दौरान देखेंगे तो दूसरा सबसे बड़ा रक्षा आपूर्तिकर्ता बन जाता है फ्रांस भारत के लिए। वर्तमान संदर्भ में भी आप देखेंगे तो ये एक बड़ी मात्रा में रक्षा आपूर्ति भारत के लिए करता रहता है। इसके अलावा दोनों देशों के बीच में तमाम एक्सरसाइज होते हैं, सम्मिलित एक्सरसाइज होते हैं, जिसमें आप देखेंगे शक्ति हो गया, चाहे एक्सरसाइज वरुण हो गया, गरुड़ हो गया, क्रमशः सेना, नौसेना और वायुसेना के एक्सरसाइज दोनों देशों के बीच में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी फ्रांस ने बार बार भारत का सहयोग किया है, वो हमेशा भारत के खेमे में खड़ा रहा है। चाहे वो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता की बात हो, वहां भारत का समर्थन किया, चाहे परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह में प्रवेश के लिए भारत के समर्थन की बात हो, वहां भी फ्रांस भारत के साथ खड़ा रहा। इस तरह से आप देखेंगे जलवायु सहयोग के मुद्दे पर भारत ने भी फ्रांस का पक्ष लिया। आप देखेंगे भारत द्वारा पेरिस समझौते में फ्रांस का समर्थन किया गया है। इसके अलावा दोनों देशों ने जो जलवायु परिवर्तन पर अपने संयुक्त प्रयास को साकार रूप देते हुए 2015 में आपने देखा होगा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन शुरू किया, जो इस दिशा में एक बढ़ता कदम था, दोनों के साझा प्रयास का परिणाम था। भारत फ्रांस सहयोग जो है उसके कौन कौन से प्रमुख क्षेत्र हैं, एक नजर उस पर डालते हैं। अगर दोनों के बीच सहयोग के प्रमुख क्षेत्रों पर नजर डालें तो सबसे पहले पायदान पर आएगा रक्षा क्षेत्र। बेसिकली रक्षा क्षेत्र इसलिए पहले पायदान पर है कि जहां फ्रांस प्रमुख रूप से रक्षा, जो रक्षा उत्पाद है उसका निर्माता है, वहीं भारत जो है उसका प्रमुख खरीदार है। तो इस लिहाज से भी एक हम व्यापारिक तौर पर भी कहें, इनके बीच में चाहे वो लड़ाकू विमान हो, पनडुब्बियां हो, राफेल जेट हो, ये सारी चीज के खरीदारी के लिहाज से भारत इनका एक बड़ा खरीदार है, इसलिए दोनों के बीच में बेहतर संबंध है। अगर बात करें, एक आंकड़े पर नजर डालें, सिपरी का आंकड़ा है, उसके उस पर नजर डालेंगे तो 45% जो है वो रूस से भारत खरीदता है, वहीं दूसरे नंबर पर 29% जो शस्त्र आयात करता है भारत वो फ्रांस से करता है। तो इस लिहाज से भारत को निर्यात करने के मामले में फ्रांस दूसरे स्थान पर आता है। अंतरिक्ष क्षेत्र में भी सहयोग है। अच्छा, छह स्कॉर्पियन पनडुब्बियों के लिए पी सेवेंटी फाइव कार्यक्रम भी पूर्ण किया गया दोनों लोगों के बीच में। तो रक्षा क्षेत्र में एक मजबूत संबंध देखने को शुरू से ही मिलता रहा है। अंतरिक्ष में भी सी एन ई एस और इसरो, वहां के अंतरिक्ष संगठन जो है, भारत का जो अंतरिक्ष संगठन है, दोनों के बीच वैज्ञानिक वाणिज्यिक साझेदारी देखने को मिलती है। साथ ही असैन्य परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में अगर बात करें तो जैतापुरा, जैतापुरा आपको पता है कि महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, इसको लगाने में भी फ्रांस ने भारत का सहयोग किया है, यहां भी सहयोग देखने को मिलता है। यहां पर जो छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर हैं और उन्नत मॉड्यूलर रिएक्टर हैं उसमें भी फ्रांस भारत का सहयोगी बन के उभरा है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में दोनों रोड मैप बनाए। रोड मैप के अलावा आप देखेंगे संयुक्त कार्रवाई के लिए रोड मैप तैयार करने के अलावा इंडो पैसिफिक में जो सतत विकास परियोजनाएं हैं उनके लिए एक विकास निधि भी बनाने के बारे में दोनों लोग आगे बढ़े, दोनों देशों की भागीदारी दिखाई दी। आतंकवाद के मामले में दोनों एक सुर में खड़े होते हैं हमेशा भारत फ्रांस।
साथ होते हैं। साथ साथ ही जी आई जी एन और भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, अगर जी आई जी एन की बात करें तो ये है आपका नेशनल जेंडरमायर इंटरवेंशन ग्रुप और भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, इन दोनों के बीच में भी सहयोग दिखाई देता है और आतंकवाद के खिलाफ एकजुट है। महत्वपूर्ण कुछ प्रौद्योगिकियां हैं जैसे सुपर कंप्यूटिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम कंप्यूटिंग जैसे जो अत्याधुनिक डिजिटल प्रौद्योगिकी हैं, इन क्षेत्रों में भी भारत फ्रांस सहयोग अमूमन देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एटोस और भारत के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने भी सुपर कंप्यूटर की आपूर्ति को लेकर एक समझौता किया है, इस दिशा में कदम आगे बढ़ाए हैं। नागरिक उड्डयन और स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी दोनों देशों में सहयोग और समन्वय दिखाई देता है। कुछ वैश्विक मुद्दे भी हैं जहां पर दोनों के बीच में सहयोग देखा गया है, चाहे वो पर्यावरण से जुड़ा प्लास्टिक प्रदूषण को लेकर जुड़ा मुद्दा हो, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय संधि के लिए दोनों ही देश प्रतिबद्ध हैं। इसके अलावा नीली अर्थव्यवस्था अर्थात समुद्र से जुड़ी जो अर्थव्यवस्था होती है उसके लिए नीली अर्थव्यवस्था टर्म यूज किया जाता है, तो उसमें भी समुद्री अनुसंधान के लिए ये लोग प्रतिबद्ध हैं। I F R E M E R और भारत के एन आई ओ टी के बीच में एक समन्वय है, सहयोग है। ऊर्जा परिवर्तन को भी वित्त पोषित करने की जहां तक बात है वहां पर भी सहयोग मिलता रहा है फ्रांस का, चाहे वो टिकाऊ शहर कार्यक्रम हो, स्वच्छ ऊर्जा परियोजनाएं हो या ग्रामीण भारत में माइक्रो फाइनेंस की बात हो। पहले के लिए ही वित्त पोषण की इस इन तीनों पहल के लिए वित्त पोषण की घोषणा फ्रांस द्वारा की गई है। साथ ही डीकार्बोनाइज्ड हाइड्रोजन जो है उसके लिए भारत में इलेक्ट्रोलाइजर के निर्माण के लिए वहां की कंपनी मैकफी और एल एन टी भारत की कंपनी, इनके बीच में भी एक समझौता हुआ है। तो ये कुछ ऐसे सेक्टर हैं जिसमें इन दोनों के बीच सहयोग दिखाई दे रहा है। इसके अलावा लोगों के लिए अगर बात करें तो भारतीय छात्रों के लिए ये टारगेट है कि 2030 तक 30,000 भारतीय छात्रों को शेंगेन वीजा दिया जाएगा। शेंगेन वीजा क्या होता है? तो वहां का एक विशेष क्षेत्र शेंगेन क्षेत्र, जहां पर यह वीजा प्राप्त होने के बाद मुक्त आवागमन हो सकता है। तो ये टारगेट है कि 30,000 भारतीय छात्रों को शेंगेन वीजा 2030 तक प्रदान कर देगा, जो कि भारत फ्रांस बेहतर संबंधों को और मजबूत बनाने की दिशा में एक कदम है। मार्सिले द्वीप अर्थात दक्षिणी फ्रांस में स्थित यह द्वीप है, रोन नदी के किनारे स्थित है। ये क्या है, भारत के वहां पर एक महावाणिज्यिक दूतावास खोला जाएगा और फ्रांस का ऐसा ही एक सेंटर खोला जाएगा हैदराबाद में ब्यूरो डी फ्रांस के नाम से। तो ये क्या है, दोनों देशों के बीच में राजनयिक संबंधों को बेहतर बनाने की दिशा में एक कदम है। संस्कृति के क्षेत्र में अगर देखें तो नई दिल्ली में राष्ट्रीय संग्रहालय की एक स्थापना के लिए नई दिल्ली में दोनों देशों के बीच में भागीदारी हुई है। ये सांस्कृतिक समन्वय की भी बात हो रही है। इसके अलावा फ्रांस मेडियास मोंडे, जो कि फ्रांस का एक अंतर्राष्ट्रीय रेडियो स्टेशन, रेडियो स्टेशन, रेडियो से संबंधित, जैसे भारत का प्रसार भारती है, इन दोनों के बीच में भी समझौता हुआ है।
तो आप देख रहे हैं संस्कृति में भी दोनों देश एक दूसरे के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। अनुसंधान के क्षेत्र में अगर बात करें तो संयुक्त परियोजनाओं के लिए Indo French centre for the promotion of advance research, इसके लिए धनराशि बढ़ाकर आवंटित की गई है ताकि दोनों देशों के बीच में अनुसंधान को इसके माध्यम से बढ़ावा दिया जा सके। इसके अलावा खेल और सिविल सोसाइटी की दिशा में भी दोनों देश सहयोग कर रहे हैं। लेकिन अब मुख्य बात यह आती है कि आगे की राह, देखिए दोनों देशों के बीच में कुछ चुनौतियां भी हैं। चुनौतियों पर एक नजर अगर डालें तो फ्रांस और भारत के बीच में जो व्यापार है उसमें जो व्यापार संतुलन है वो फ्रांस के फेवर में झुका है। ऐसे में फ्रांस जहां अपने हित को देखते हुए भारत को ज्यादा से ज्यादा शस्त्र निर्यात करने के बारे में सोच रहा है, वहीं भारत भी चाहता है कि इस व्यापार असंतुलन को संतुलित अवस्था में किया जाए, अर्थात भारत भी कुछ ऐसी वस्तुओं का निर्यात फ्रांस में कर सके। दूसरी बात, थोड़ी सी सांस्कृतिक रूप से दोनों में सिमिलरिटी नहीं है, अलग है, दूरी ज्यादा है दोनों देशों के बीच में। ये कुछ बेसिक चुनौतियां हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो चीन के साथ कुछ मुद्दों पर फ्रांस दिखाई देता है, ये भी एक थोड़ी सी चुनौती है। इसके अलावा लेकिन खास बात क्या है, अब बतौर मुख्य अतिथि अगर यहां पर शामिल हो रहे हैं Emmanuel Macron, तो वहां पर भारत के लिए कैसे महत्वपूर्ण है देखिए। एक तो है व्यापार और निवेश, इसके प्रवाह को प्रोत्साहित किया जाएगा। दूसरा, अगर हिंद महासागर में आप देखें तो यहां पर आपको दो द्वीप दिखाई देंगे, एक तो रियूनियन द्वीप है और दूसरा यहां पर आप देख सकते हैं मायोटे द्वीप है। इन दोनों ही द्वीपों पर आप देखेंगे फ्रांस का अधिकार है और आपको पता है कि हिंद महासागर में चीन अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में भारत और फ्रांस के बीच जो बेहतर संबंध है वो चीन के बढ़ते प्रभाव को हिंद महासागर में रोक सकते हैं, तो ये एक महत्वपूर्ण चीज है। इसके अलावा चाहे वो रक्षा हो, अंतरिक्ष हो, नवीकरणीय ऊर्जा हो, स्वास्थ्य सेवा हो, डिजिटल प्रौद्योगिकी हो, इस दिशा में जो भी रणनीति बने उस देश में दो, उसके उद्देश्यों को पूरा करने के लिए दोनों देश एक मंच पर आ सकते हैं। दोनों देश साझेदारी स्थापित कर सकते हैं, दोनों देश केंद्रीय सहयोग कर सकते हैं और संयुक्त रूप से परियोजनाएं चला सकते हैं। साथ ही संस्कृति और शिक्षा के क्षेत्र में दोनों देशों के मिलकर आगे बढ़ने के कई आयाम खुले हुए हैं। जलवायु परिवर्तन, सतत विकास, आतंकवाद और बहुपक्षवाद जैसी वैश्विक चुनौतियों से निपटने में भी दोनों एक मंच पर मजबूती से अपनी आवाज रखते हुए विश्व का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं। तो इस लिहाज से बतौर मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति का यहां आना काफी कुछ निर्धारण करेगा कि आगे क्या हम इस बेहतर संबंध को और मजबूती प्रदान कर सकेंगे। चलिए चलते हैं अब अपनी परिपाटी अभ्यास प्रश्न की तरफ। उससे पहले आपको बता दें कि हमारे स्पेशल ऑफर गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में चल रहा है, जिसकी अंतिम तिथि 25 जनवरी है। दृष्टि लर्निंग ऐप पर सभी ऑनलाइन पेन ड्राइव कोर्स और टेस्ट सीरीज पर यह छूट उपलब्ध है। 20 से 50 फीसदी की छूट है। इससे संबंधित किसी भी जानकारी के लिए eight seven five zero one eight seven five zero one eight zero one zero double four zero double four zero पर आप संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा जिसके माध्यम से इस छूट का आप लाभ उठा सकते हैं। अंत में परिपाटी अभ्यास प्रश्न की है।
तो आपकी ज़िम्मेदारी यहाँ से शुरू होती है। अभ्यास प्रश्न है, हिंद महासागर में स्थित रीयूनियन द्वीप किस देश के क्षेत्राधिकार में आता है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑप्शन है भारत, दूसरा है अमेरिका, तीसरा रूस और चौथा चीन। तो इस प्रश्न का सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में दें। साथ ही आप लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें, इसी शुभकामना के साथ आज इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।